करक राशिवालों अब कल से आपका नया जीवन शुरू होने वाला है बस वीडियो शुरू करने से पहले माता रानी के जितने भी सच्चे भक्त हैं वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से सच्चा हृदय भाव से जय माता दी का नारा तीन बार लगा दीजिएगा और दोस्तों यकीन मानिये माता रानी के आशिरवाद से आपकी जीवन के सारे दुख, दर्द, संगर्ष, समस्याएं सब कुछ जड़ से ही समाप्थ हो जाएंगे तो जरूर ही एक प्यारा सा कमेंट कीजिएगा लाइक कीजिएगा मेरे दोस्तों दोस्तों आप सभी को बता दें कि कल से आप सभी की जीवन काल में पैसों की समस्या जड़ से समाप्थ हो जाएगी धन दौलत की समस्या जड़ से समाप्थ हो जाएगी और पूरे समाज में आपका नाम गूंजने वाला है कुछ ऐसी बड़ी घटना होगी मेरे प्यारे दोस्तों हमारा अध्यात्म हमारा धर्म क्या कहता है हमारे शास्त्र क्या कहते है संपूर्ण जानकारी आपको देने वाले है आपके जीवन में क्या कमिया है क्यों धन आपके पास नहीं आता है और आता भी है तो दिखता क्यों नहीं है क्यों एक हाथ से पैसा कमाया और दूसरे हाथ से चला जाता है और आपकी जो उद्योग धन्धे हैं व्यापार हैं विश्व कब क्यों होती चली जा रही है हालांकि ऐसा नहीं है कि आपके जीवन में कभी पैसा आपके पास आया नहीं है पैसा तो आया है लेकिन आपके पास वह पैसा रुका नहीं है तो क्या समस्या है कहां दिक्कते हैं जियोतिश क्या कहता है इस विशय पर कि क्यों आपके जीवन में समस्याई है क्या कोई धार्मिक समस्या है क्या आपका भाग ये खराब है या फिर किसी की नजर लग जाती है आपके जीवन को जीहां दोस्तों क्योंकि अक्सर ऐसा देखा गया है कि आपने यदि कोई कारोबार शुरू किया नौकरी वगेरा शुरू की तो शुरुआत में आपको अच्छा धनलाब होता है लेकिन कुछ समय के बाद वह धीरे-धीरे कम होता चला जाता है और एक स्थिती ऐसी आ जाती है कि आपको अपना व्यापार या तो बंद करना पड़ता है या फिर बहुत ही कम धनलाब में उसे चलाना पड़ता है जिससे आपका मन उस व्यापार में नहीं लगता है कभी-कभी आपको बहुत बड़े-बड़े घाटों का बहुत बड़े-बड़े नुकसान का भी सामना करना पड़ता है तो दोस्तों हो सकता है कि समस्या कहीं और है और हम उसे तलाश कहीं और रहे हैं समाधान कुछ और कर रहे हैं जबकि समस्या किसी अन्य प्रकार की है तो आज के इस वीडियो में हम आपके जीवन से जुड़ी धन से जुड़ी समस्याओं के बारे में विस्तार से बात करेंगे और आपको एक सही निशकर्ष पर पहुंच जाएंगे कि आपके जीवन में समस्या कहां है और आपको कहां कुछ समस्या पर काम करना है जी हाँ दोस्तों आज का ये वीडियो आप हमारी कहने से पूरा देखिए क्योंकि इस वीडियो में आपके मन के कई प्रशनों के जवाब आपको प्राप्थ होंगे कई नए रास्ते आपको प्राप्त होंगे और आपको यह पता चलेगा कि आपके जीवन में रुपए पैसे को लेकर समस्याइं क्यों है यह दोस्तों हम आपको गारंटी देते हैं यदि आपने इस वीडियो को पूरा देख लिया दोस्तों आपको वीडियो में बताई गई बातों को अच्छी तरह से समझना पड़ेगा उसके बाद जो भी कारे आपको करने के लिए दिये जाएंगे जिन्हें हम उपाय कह सकते हैं उन्हें भी आपको पूरे भाव के साथ करने होंगे और आप देखेंगे कि चमतकार होनी शुरू हो जाएंगे धीरे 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 आपके जीवन में बरकत प्रवेश करने लगेगी धन की प्रचुरता आपके जीवन में आ जाएगी जी हां दोस्तों ऐसे में हम आपको बता दें कि इस वीडियो में बताई गई हर एक बात ज्योतिशिय आकलन के आधार पर आपकी ग्रहों की स्थिती को समझते हुए बताई जा रही है साथ ही साथ हमने अपनी वैदिक संस्कृती अपने शास्त्रों को भी इस वीडियो में शामिल किया है ताकि आपको ग्यान का संपूर्ण भंडार या यूं कहें कि एक संपूर्ण ग्यान पद्धती प्राप्त हो सके ताकि आपके जीवन में कमी कहां है उसे हम ढूंड सके और उसका समाधान कर सके यह दोस्तों इस तरह के वीडियो बनाने में बहुत महनत लगती है हम हमारी टीम के साथ बहुत महनत करके इस तरह का वीडियो आपके लिए लेकर आते हैं बदले में हम आपसे बस इतना चाहते हैं कि आप हमारे प्रयास को यदि सर आते हैं कि यदि आप वीडियो पूरा नहीं देखेंगे आधा अधूरा देखेंगे तो आपको कभी भी संपूर्ण ज्यान प्राप्त नहीं हो पाएगा और आप कभी भी अपनी समस्याओं से मुक्त नहीं हो पाएंगे यह दोस्तों कुछ लोग ऐसे होते हैं लेकिन जब जीवन से संघर्ष समाप्त नहीं होता कष्ट कम ही नहीं होते ऐसे ही लोग फिर मन मंदिर में भगवान की शरण में बिनती करते पाए जाते हैं साथ ही साथ अपनी कुंडली लेकर जोतिशियों के दर्वाजों पर चक्कर काटते भी दिखाई देते हैं जी हाँ दोस्तों एक जीवन का संघर्ष बहुत कठिन होता है इतना असान नहीं इस संघर्ष से पार का पाना तो अकलमंद बुद्धिमानी इसी में है दोस्तों की आप अपने जीवन की ग्रह दशा अपने जीवन की उल्ज़न को पूर्ण रूप से समझ लें और उसी के अनुकूल अपने जीवन में कारियों को जोड़ते जाएं कुछ को हटाते जाएं आपका जीवन धीरे धीरे बदलने लगेगा दोस्तों लेकिन आप नियमित पूजा पाट नहीं करती हैं आप नियमित भगवान का नाम नहीं लेते हैं साथ ही साथ ग्रह नक्षत्र और उनकी उर्जा उपर विश्वास नहीं रखते हैं हम गारंटी देते हैं कि आप अपने जीवन में किसी भी प्रकार की तरक्की प्राप्त नहीं कर पाएंगे क्योंकि आपकी राशी की पहली जरूरत ही यही है कि आपकी राशी के जातकों को पहले धार्मिक बनना पड़ेगा आध्यात्मिक बनना पड़ेगा और अपनी जीवन की उर्जा को सुधारना पड़ेगा सकारात्मक करना पड़ेगा तभी आपको उन्नति प्राप्थ होगी आपके जीवन में किसी प्रकार की तरक्की आएगी बरकत आएगी जी हां, दोस्तों, ऐसे में हम आपको जो समझाना चाह रही है, उसे आपको समझना बहुत आवश्चक है, कि कुछ लोग ऐसे होते हैं इस संसार में जो निस्वार्थ भाव से सेवा कर रहे होते हैं, लेकिन लोग उनके भाव को कभी समझ नहीं पाते उन्हें भी भीड में शामिल कर लेते हैं फिर बाद में परेशानिया धोकर तकलीफ हो और कष्ट में जीवन बिताते रहते हैं लगातार जीवन चलता ही रहता है चलता ही रहता है और एक दिन सब कुछ समाप्थ हो जाता है ये दोस्तों हम बस आपसे ये कहना चाहते हैं कि आप वीडियो को पूरा देखें, उसके बाद किसी प्रकार का निर्णे लें, यदि आपको ऐसा लगता है कि आपके समय की बरबादी हुई है, आप आज के बाद हमारा वीडियो कभी मत देखना, जी हाँ दोस्तों, ये बहु कि कॉमेंट में पूरे भक्ती भाव के साथ जय माद दुर्गे लिखना ना भूलें। दोस्तों दुर्गा एक मातर शक्ति हैं, बिना शक्ति के तो शिव भी सब के समान हैं, तो हम कुछ मानवों की हैसियत ही क्या है, जो सबसे पहला काम हमें यही करना है कि मातर शक्ति को प्रणाम करना है इसलिए कमेंट में जयमाद दुर्गे लिखकर ही वीडियो की शुरुआत करें माता का सीधा आशीरवाद और प्रेम और कृपा आपको प्राप्त होगी और दोस्त एक खास बात हम आपके सभी के लिए बहुत मेहनत करके ऐसे वीडियो लाते हैं बहुत छान कीवन में धन को लेकर समस्याएं क्यों हैं पैसे रुपए की तंगी क्यों हैं ऐसा नहीं है कि पैसा आपके पास नहीं आ रहा है लेकिन जैसे आता है वैसे ही चला जाता है कभी कभी तो आपकी खुद की जरूरतें पूरी नहीं हो पाती हैं और पैसा खत्म हो जाता है फिर बीमारी में चला जाएगा या फिर किसी प्रकार के विवाद को सुलजाने में कोट कचेहरी वगेरह में चला जाएगा या फिर किसी ऐसी जगह फंस जाएगा जैसे आपने किसी को दे दिया और वह आपके पैसे वापस नहीं कर रहा है तो वहां से भी आपको निराशा हाथ लगती है आपका पैसा फंस जाता है यदि ऐसी जगह पर जाएगा आपको लगेगा कि आपका पैसा बरबाद हो रहा है कभी-कभी आप ऐसी चीजें खरीद लेंगे जिनका आप उपयोग ही नहीं करेंगे या जिनका उपयोग ना के बराबर है लेकिन आपका पैसा उन चीजों में फंस जाएगा इसे फिजूल खर्ची कहते हैं दोस्तों तो आप विचार करेंगे कि हमने इसे खरीद ही क्यों लिया बाद में विचार करेंगे लेकिन पहले आपकी मनोदशा ऐसी होगी बरकत प्राप्त नहीं होगी यह दोस्तों पैसा आएगा जाएगा कभी आएगा ही नहीं और कभी आएगा तो जैसा आएगा वैसा ही चला जाएगा बरकत यानि ठहराओ आपके जीवन में रुपए पैसे का कभी नहीं आएगा जी हाँ दोस्तों यह एक आप के लिए बुरी खबर भी हो सकती है लेकिन अच्छी खबर भी है क्योंकि हम आपका मार्क दर्शन करने के लिए तयार हैं आप बस हमारी बताएं कारियों को करते जाएए जी हाँ दोस्तों अब इस सब के बीच हम आपको यह बता दें कि ऐसा नहीं है कि इसमें पूरी कमी आपकी ही है क्योंकि आप ही बहुत अच्छे इंसान हैं आप दिल से सब का भला चाहते हैं आप किसी का भी नुकसान नहीं करवा सकते हैं किसी से धोखा धड़ी या फिर नाइंसाफी करके पैसे नहीं कमाते हैं लेकिन केवल आपकी अच्छी नियत आपको अमीर नहीं बना सकती आपको धनवा नहीं बना सकती है इसके लिए आपको और भी बहुत कुछ चाहिए इन तीन ग्रहों की कमी की वजह से है हम आपको आगे बताने वाले हैं कि यह तीन ग्रह कौन से हैं और आप कौन से ऐसे उपाए हैं जिनहें आप करें इनसे इन तीन ग्रहों से जो नकारात्मक उड़जा है या इनके नकारात्मक प्रभाव है ब्याह के उपर ना के बराबर हो जाएंगे और आपके उपर इन ग्रहों की कृपा बरसने लगे कि धीरे धीरे आपका जीवन नहीं लगेगा लेकिन सबसे महत्वपून बात ये है कि कहीं ना कहीं आप स्वयम भी जिम्मेदार हैं इस समस्या को उत्पन्न करने के लिए जी हाँ दोस्तों हम आपको आपकी ही कम्यों के बारे में बताना चाहेंगे बाद में ग्रह समाधान के बारे में बात करेंगे आपकी इन कम्यों के बीच में हम कुछ ऐसे कारणों के बारे में चर्चा करेंगे जो कि धार्मिक्ता अध्यात्म से जुड़े हैं जी हाँ दोस्तों आपकी ऐसी गलतियां हैं जिनकी वजह से बढ़ा पितरदोष भी उत्पन्न होता है जो कि आपके लिए बाधक का काम करता है जी हाँ दोस्तों वैसे तो बताने के लिए बहुत कुछ थे है आपकी समस्या का समाधान करते करतें वीडियो बहुत अधिक पैसा नहीं है, कर्जा बढ़ता जाता है, व्यापार में तरक्की रुप जाती है, ऐसा रुपए की तंगी हमेशा बनी रहती है, छाया पैसा कमाया पैसा कमा तो ध्यान से सुनिये, एक कौन सी है, वह कारण हो तो दोस्तों सबसे पहला कारण है, आपकी भावनाएं जी हाँ दोस्तों, अब यह आपको कैसे प्रभावित करती हैं? आप विचार करके देखिए, सोच कर देखिए, कि पिछले लंबे समय में आपका पैसा कितनी जगह फंसा हुआ है, यानि कि लोगों ने आप से पैसे लिए अपना काम चलाने के लिए, लेकिन फिर आपको पैसा देने हो, लेकिन अपने आंसू बहता है, तो आपके घर जाते हैं, और आप उसकी मदद करने के लिए तैयार हो जाते हैं, उसकी चिकनी, चुपड़ी बातों में आ जाते हैं, और आप अपना पैसा उसे दे देते हैं, फिर होता ये है, जब आपको खुद को जरूरत पढ़ती है तो आपका ही पैसा आपके काम नहीं आता है, कई बार तो दोस्तों ऐसा भी हुआ है कि आपने पैसा दिया, जीतू बार मांगा ये थोड़ी बहुत प्रयास किये, लेकिन कहीं आपका रिष्टा खराब ना हो जाएं, कहीं सामने वाले को ठेस ना पहुँचाएं, इस वजह होना होगा और हर इनसान की मदद करने की आवश्यक्ता नहीं है, जी हाँ दोस्तों, क्योंकि इनसान अपना जीवन, अपना भाग्य, अपने कर्म खुद लेकर आता है, और उसी का वह भोग रहा होता है, चाहे कश्ट हो, चाहे सुख हो, चाहे दुख हो, तो आपको किसी की मदद करने के चक्कर में अपने जीवन को कष्ट से नहीं भरना है ये आपको ध्यान देना है किसी की मदद आप करें लेकिन सोच समझ कर करें और आपको किसी की मदद करने की वैसे आवश्यक्ता है नहीं क्योंकि आप जिसकी भी मदद करेंगे आपको बदले में बुराई ही मिलेगी ये आपकी राशी की एक बहुत बड़ी कमी है जी हाँ, दोस्तों आप ना चाहे तो ऐसा करके देख ले हमारे कहने से आप किसी की भरपूर मदद करिये और बाद में देखना आपका जो रिष्टा था वह भी समाप्त हो जाएगा और आपको तमाम बुराईयां भी मिलेंगे जी हाँ, दोस्तों अब बात करते हैं दूसरी कमी की तो दूसरी कमी होती है दोस्तों आपके घर का वास्तु दोश तो आपके घर का वास्तु 100% बिगड़ा हुआ है हम गारंटी देते हैं अब सुनिए कैसे आपके घर की पूर्व दिशा में किसी प्रकार की भारी चीज रहती है गंदगी रहती है साफ सफाई की कमी रहती है जूते चपल, बगैरा, डस्ट बिन, वगैरा या फिर किसी भी अन्य प्रकार की गंदगी कच्रा इकठा होता है इस वजह से वास्तु दोश उत्पन होता है धन की कमी का कारक होता है अब आपके घर की दूसरी दिशा होती है जिसे हम नौर्थीस्ट या इशान कोण कहते हैं यह भी साफ सुथरा नहीं है भारी सामान रखा रहता है हवा का सही आवागमन नहीं होता है प्रकाश की पूर्ण व्यवस्था नहीं होती है तब ऐसी स्थिती में भी आपके घर में वास्तु दोश उत्पन होता है और धन की कमी रहती है जी का दोस्तों तीसरा स्थान है आपके घर का ब्रह्म स्थान यानि कि घर का केंद्र घर के बीचो बीच या तो आंगन है ही नहीं और आंगन है तो भभबंध है यानि कि उपर से छत है तो उसमें प्रकाश की पूर्ण व्यवस्था नहीं है और आंगन में भी जूते चपल बगैर पड़े रहते हैं जी हाँ, दोस्तों घर का ब्रह्म स्थान आप नाम से ही समझ गए वो ब्रह्म का स्थान है, केंद्र है घर का उसे साफ सुथरा होना आवश्यक है वहाँ तुलसी का एक पौधा रोपित करें और प्रकाश की पूर्ण व्यवस्था करें और वहाँ अंधेरा कभी नहीं होना चाहिए अब आपको ऐसे में करना क्या है आपको तीन चार काम है जो करने हैं जिससे आपके घर का वास्तु पूर्ण रूप से ठीक हो जाएगा पहला काम यह है कि आपको अपने घर की इंडिया ने पूर्व दिशा है और नॉर्थिस्ट यानि की ईशान कोण में प्रकाश की पूर्ण व्यवस्था करनी है और इन दिशाओं को साफ सुत्रा रखना है गंदगी बिलकुल नहीं करनी है और हो सके तो हरी भरी पौधे इस दिशा में रख दिया निगम ले बगैर इस दिशा में रख दे कुछ नहीं तो मनी प्लांट ही लगा दे जी हाँ दोस्तों दूसरा आपको यह करना है कि करके ब्रह्म स्थान की यानि की घर के बीच आंगन की साफ सफाई रखें जूते चपल बगैरा यहाँ कभी भी न डाले हो साफ सुथरा हो यही स्थान और हो सके तो तुलसी का एक पौधा आंगन के बीच ओ बीच अवश्य लगाएं जी हाँ दोस्तों अब आपके घर में जहां आप रुपए पैसे लगते हैं वह अलमारी अलमारी को आप रखें नैतिक और में यानि कि आपके घर की दक्षिन पश्चिम दिशा के बीच ओ बीच दक्षिन पश्चिम दिशा के बीच जो कौण बनता है वहाँ पर आप अपने घर की अलमारी रखें और उस अलमारी का मुह उत्तर दिशा की ओर खुलता हो जी हाँ दोस्तों की उत्तर दिशा कुबेर की दिशा है वहाँ से धन का आगमन होगा और नैतिक और जो है वह माता लक्ष्मी का कौन या माता लक्ष्मी की दशा मानी जाती है वहाँ पर आपकी यदि तिजोरी है आपके धन का लौकर है उत्तर दिशा से जो सकारात्मक उर्जा धन को लेकर आएगी वह आपके घर में कैद हो जाएगी ठहर जाएगी फिर आपके घर में पैसा खूब आएगा धेर सारा आएगा और जो भी पैसा आएगा वही तरीका भी फिजूल खर्चों में नहीं जाएगा या दोस्तों तो ये तीन चार काम आपको करनी है और एक कारे आप और भी कर सकते हैं कि अपने घर के नॉर्थ वेस्ट जाने कि उत्तर पश्चिम कौर पर एक धन का कटोरा भी रख सकते हैं धन का कटोरा के बारे में हम आपको पिछले कई वीडियो में बता चुके हैं यदि आपको इस विशय पर नहीं पता तो हम आपको बता दें कि कांच का एक कटोरा लेना है और उस कटोरी को सिक्कों से भर देना है दोस्तों पूरा कटोरा से कौन से भर देना है सिक्के खोटे नहीं होने चाहिए चलने वाले सिक्के होने चाहिए और उस कटोरे को आप पानी से उपर तक भर दें जिसमें सिक्के डूब जाएं जल जो है वह धन का प्रतिनिधित्व करता है आपने सिक्कों को जल में डूबा कर रखा है और इस कटोरे को आपको अपने घर के उत्तर पश्चिम कोने पर रखना है जी हाँ, दोस्तों यह जन की दिशा होती है यहाँ पर आप इस कटोरी को रखेंगे आपके घर में बरकत आने लगेगी रुपए पैसे आएंगे आपके जीवन से धन की समस्या हमेशा के लिए समाप्थ हो जाएगी आप इन उपायों को करके देखिए आपका वास्तु ठीक हो जाएगा आपके घर से आपके जीवन से धन की समस्या समाप्थ हो जाएगी जी हाँ, दोस्तों अब इसे कारण की बात करते हैं या दोस्तों पहला प्रभाव ही धन की कमी होता है। दूसरा के धन आएगा तो रुकेगा नहीं तो दोस्त अब पित्र दोश उत्पन्न क्यों हो रहा है। यह जानना आवश्यक है तो आप समझे कि गाय कुट्ता कौवा। आप याद करके बताईए कि पिछली बार आपने इन्हें भोजन कब कराया था। इन्हें कुछ खाने के लिए कब दिया था। शायद आपको याद भी नहीं होगा और यदि आदमी होगा तो बहुत लंबा समय गुजर गया होगा। दोस्तों आप रोज कुट्ते को और गाय को भोजन कराये। अपने घर की महिलाओं को इस बात के लिए प्रेरित करें कि जब रोटियां बनाएं तो पहली रोटी गाय की और आखरी रोटी कुट्ते की अवश्य बनाएं। जी हाँ दोस्तों और बचे हुए आटे को यानि कि मारे हुए बचे हुए आटे को कभी भी संभाल कर ना रखें। फ्रिज में ना रखें कि अगली बार फिर से बना कर रोटियां दे देंगे। दोस्तों जो आटा मार कर रख दिया जाता है उसकी रोटियां नहीं बनाई जाती है वह आटा पिंड का रूप ले लेता है फिर उस आटे को भूतों का मुख लगता है यानी भूत प्रेतों का वह भोजन हो जाता है ऐसे आट से फिर दोबारा कर रोटियां बना कर खिला दी तो 100% पित्र दोश उत्पन्न होता है। साथ ही साथ एंकर नकारात्मक उर्जा अभी घर में प्रवेश कर जाती है। जी हाँ, दोस्तों अब आपको ये कार्य करना है। अपने घर की महिलाओं को प्रेरित करें कि दो रोटियां रोज बनाएं। पहली रोटी गाय की और आखिरी रोटी कुट्टे की आपको ध्यान देना है। दोस्तों के साथ ही साथ आप एक कार्य और भी कर सकते हैं कि अपने घर की तस्वीर दिशा में एक दीपक अवश्य जलाएं। दीपक जला सकते हैं एक दीपक अवश्य जलाएं और इस दीपक का मुख्य जो होगा या नहीं इसकी बात ही तो होगी। वह उत्तर दिशा की ओर जी हाँ, दोस्तों दीपक की बाती का मुख्य कभी भी दक्षन दिशा की ओर नहीं होता है। यदि आपने यह भूल कर दी, तो आपके घर में भयंकर बीमारियों का प्रवेश हो जाएगा। निश्चित तौर पर आपका पैसा केवल बीमारियों में खर्च होगा, तो दीपक की बाती का मुख्य कभी भी दक्षन दिशा में नहीं रखना है। लेकिन दीपक आपको दक्षिन दिशा में ही रखना है और बाती का मुख्य आपको या तो पूर्व दिशा में या फिर उत्तर दिशा में रखना है। कोई और दोस्त नकारात्मक शक्तियां आपकी पूजा का पूरा फल ले जाएंगे और आप कहेंगे कि हमने तो बहुत पूजा की, फिर भी हमें दुख प्राप्त हुए, कष्ट प्राप्त हुए। ऐसा क्यों हुआ? दोस्तों, यदि आपको दीपक के बारे में संपून ग्य जान चाहिए तो आप कमेंट करके बताईए कि दीपक के ऊपर वीडियो बनाई है। हम आपको एक ऐसा विस्तृत वीडियो बना कर देंगे, जैसी जानकारी आपको अब तक प्राप्त नहीं हुई होगी। दोस्तों, ऐसा ही वीडियो हम आपको बना कर देंगे। आप कमेंट करके अवश्य बताना जिया, दोस्तों आप बात करते हैं, चौथी गलती के बारे में। आपकी चौथी गलती यह है कि कभी-कभी आप दिखा भी बाजी के चक्कर में पढ़ जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, वैसे तो आप बहुत ही बुद्धिमान इंसान है। मिलकर जी के चक्कर में पैसा चला गया, दिखा भी बाजी में चला गया, पैसा लेकिन फिर कोई फायदा नहीं है, पैसा तो आपका चला ही जाता है तो आप सतर्क रहना है, जब भी आपको कोई भी सामान खरीदें, तो आपको यह एक बार जरूर विचार करना है कि यह आपक कि शुरुआत में बताया था कि कई बार आप ऐसी चीजें खरीद लेंगे जिनको आप बाद में कभी उपयोग भी नहीं करेंगे ना कि बराबर उपयोग करेंगे लेकिन आपका पैसा फंस जाएगा और वह होगा फिजूल खर्च की वजह से दिखा भी बाजी की वजह से या पांच भी कमी के बारे में बात करते हैं और यह कमी आध्यात्मिक है धार्मिक दोस्तों वैसे तो आपको भगवान के उपर पूरा भरोसा है अब भगवान का नाम भी लेते हैं लेकिन आपके अंदर एक बहुत बड़ी कमी है है आप किसी भी धार्मिक पद्धती को नियम स आप कोई भी पूजा पाठ करेंगे लेकिन नियमित नहीं करेंगे लेकिन दोस्तों शास्त्रों में स्पष्ट तौर पर वर्णन है कि यदि पूजा पाठ धार्मिक अनुष्ठान नियमित तौर पर किये जाएं तभी उनका फल प्राप्त होता है। इश्वर उर्जा का शुद्ध स्वरूप है ये पूर्ण रूप से शुद्ध सकारात्मक उर्जा का स्वरूप है। हर इंसान के अंदर हर जीव जन्तु के अंदर विद्यमान है तो आप समझ ले कि आप उस इश्वर की पूजा कर रहे हैं जो सब में विद्यमान है। लेकिन आप किसी न किसी माध्यम से पूजा कर रहे हैं तो अब आपकी पूजा करने से होगा। क्या आपकी पूजा करने से वह सकारात्मक उर्जा आपकी ओराकर्शित होगी। जी हाँ दोस्तों वह सकारात्मक उर्जा आपके जीवन में प्रवेश करने लगेगी। लेकिन अब यह एक दो बार की पूजा करने से नहीं होगा। आपको लगातार पूजा करनी होगी। नियम से पूजा करनी होगी, रोज पूजा करनी होगी। जवाब एक ही पूजा पद्धती को लगातार लंबे समय तक करते रहते हैं। करते रहते हैं, करते रहते हैं, तो फिर एक दिन हुए समय आ जाता है। जब भगवान की पूर्ण सकारात्मक उर्जा आपके जीवन में प्रवेश कर जाती है। जिसमें भी आपकी आस्था है, शिव जी में आस्था है, हनुमान जी में आस्था है, कृष्ण भगवान में आस्था है, विश्णु जी में आस्था है या माता में आस्था है तो आप उनकी एक विशेश पूजा पद्दती उठाइए। से पैसा डबल हो जाएगा या फिर आप जल्दी से पैसे वाले बन जाएगे लेकिन पैसे वाले आप नहीं बनेगा आपका पैसा फस गया चला गया यही हाल आपका व्यापार में भी है कभी कभी आपको व्यापार में फायदा ही फायदा दिखाई देता है और आप उस बिज इतना ही समझाए, आपको बात समझ में नहीं आती है, आपने जो एक बार अपने मन में बात बसा लिया, जो मन में ठान ली, आप उसे पूरी करके ही मानते हैं, और इसी जिद्धी स्वभाव की वजह से आपको कई बार परेशानियों का सामना करना पड़ा है आपका पैसा, फ हमारा हमारी जीवन की जो भी अनुभव है, हम उनके बारे में आपसे बात कर रहे हैं, हमने कई लोगों के जीवन को पूर्ण रूप से बदलते देखा है, जी हाँ, दोस्तों एक समय ऐसा था कि उन्हें कोई नहीं पूछता था, आज ये समय है कि लोग उनकी बहुत हमारा काम तो केवल आपको मार्क दर्शन दिखाना है, जी हाँ, दोस्तों अभी वीडियो पूरा नहीं हुआ है, अभी हमें आपको बताना है कि कौन से हैं वह तीन ग्रह जो आपको पीडित करते रहते हैं, समय समय पर और आपके धन की आवक को रोकते हैं, ये दोस्तों आ शनी सनी का कार्य होते हैं, पहला आपके धन की आवक को रोकना, दूसरा, आपके घर में कश्ट परेशानियां, बीमारियां देना, दोस्तों अब ऐसा होता क्यों है, ऐसा इसलिए होता है, दोस्तों की आप यदि जरा भी लालच करेंगे, जरा भी परेशानी किसी दूसरे इनसान को देंगे, चाहे अंजाने में ही दें, शनी देव आपके भाग्य में परेशानी लिख देंगे, आपके भाग्य में लिख देंगे, और शनी देव हालांकि आपके लिए लेडीस करने वाली ग्रह नहीं है, आपको पीला नहीं दे रहे, लेकिन आपके खुद के की जाने वाली गलतियां। आपके खुद के की जाने वाले गलत कर्म ही आपको पिला देंगे। और यह न्याय शनीदेव के हाथ में हैं तो अब आप ऐसे में क्या कर सकते हैं। क्योंकि मानव होने के नाते गलतियां तो स्वाभाविक हैं। हर इंसान करता है आप भी करेंगे तो कब तक जीवन भर गलतियों की सजा भुगतते रहेंगे कभी सुख आएगा की नहीं आएगा इस प्रकार तो शनिदेव आपकी हर एक मेहनत पर पानी फिरते रहेंगे तो अब आपको करना क्या है तो अब एक ही समाधान है कि आप शनीदेव की शरण में चाहिए आपको करना ये है कि आपको शनीदेव के मंदिर जाना है लेकिन हम आपको हर एक वीडियो में बताते हैं कि शनीदेव के मंदिर में आपको जाना है लेकिन जिस मंदिर में शनीदेव की मूर्ती लगी हो उस मंदिर में आपको भूल कर भी नहीं जाना है अब ऐसा क्यों किसी शनीदेव की छूत द्रिष्टी है वह बहुत ही खतरनाक है दोस्तों उससे बचना चाहिए या दोस्तों अब द्रिष्टी है या सुद्रिष्टी है, इससे कोई फर्क नहीं पढ़ता है बस शनिदेव की द्रिष्टी आपके उपर पढ़ गई और आपका जीवन बदनने लगेगा जी हाँ, दोस्तों और इस बात के बहुत ज्यादा मौके हैं कि आपके जीवन में परेशानिया ही आएंगे, तो अब आपको कहा जाना है ऐसी मंदिर जाना है जहां शनिदेव का सिला स्वरूप स्थापित किया गया हो अब यदि ऐसा कोई मंदिर आपके आसपास है नहीं, तो आपको फिर पीपल के व्रिक्ष के नीचे जाना है शनिवार के दिन आप पीपल के व्रिक्ष के नीचे जाएं, सरसों के तेल का एक दीपक जलाएं और शनिदेव की ओम सम शनिष्चराय नमह इस मंतर की एक माला जाब करें आपको कम से कम 21 शनिवार ये कार्य करना है दोस्तों यह दोस्त 21 शनिवार आप यह कार्य करें और आप देखेंगे कि आपका जीवन बदल जाएगा यह दोस्तों में और हो सके तो आप अपने घर के पूजा स्थल मैं भी शनिदेव के नाम का एक दीपक अवश्य जलाया करिए हमारी बात मानी है दोस्तों आपका जीवन बदल जाएगा कश्टों से आप मुक्त हो जाएगे जी हाँ दोस्तों आप शनिदेव के नाम का एक दीपक चलाये मिट्टी का दीपक होना चाहिए और सरसों के तेल का दीपक होना चाहिए दीपक आपको शाम के समय जलाना है यानि कि आठ बजे से नौ बजे के बीच में आप मंदिर भी यदि जाएंगे तो आठ बजे से नौ बजे के बीच में जैसे छायाकार कहते हैं और सनी दे ओल स्वयम छाया पुत्र हैं तो आप यदि इस समय जाएंगे तभी शनी देव आपकी सुनवाई कर पाएंगे। दोस्तों तथा शनी का अब आपको बताएं। दूसरा ग्रह है। आपका शुक्र आपको शुक्र को मजबूत रखना होगा। दोस्तों अन्यथा हर एक मेहनत बेकार हो जाएगी। गंदा नहीं करना है। जब भी आप घर से बाहर निकले तो एक सफेद रुमाल अवश्य रख कर निकले। शुक्रवार के दिन आप बहते हुए जल में सफेद खाने की बस्तु प्रवाहित कर सकते हैं। बतासे वगेरह रिवरिया वगेरह आप बहते हुए जल में प्रवाहित करें। साथ ही साथ आप छोटी कन्याओं को शुक्रवार के दिन सफेद रंग की कोई वस्तु दान करें। चावल की बनी खीर खिलाई आप देखेंगे, चमतकार हो जाएंगे, आपके जीवन में बरकत आजाएगी। जी हाँ दोस्तों अब बात करते हैं अगले ग्रह की और वह ग्रह है। मंगल जी हाँ दोस्तों मंगल वैसे तो आपको सीधे तोर पर प्रभावित नहीं कर रहे हैं लेकिन हमारी कहने से आप मंगल के उपाए भी अवश्य करिए क्योंकि मंगल जो है वह आपकी मानसिक स्थिती को प्रभावित करती हैं। जिला दोस्तों जैसा कि हमने आपसे कहा कि आप ऐसी जगह पैसा लगा देते हैं जहां आपको पहले तो बहुत फाइदा दिखाई देता है। दोसरी की एक दिखावे बाजी की आदत जैसा कि हमने आपसे कहा कि कभी-कभी आपके अंदर दिखावे बाजी के गुण उत्पन्न हो जाते हैं जिससे भी आपका पैसा फस जाता है। यह भी मंगल की वजह से ही होता है। कल तो आप हमारे कहने से मंदिर से जुड़े उपाए अवश्य करिए तो मंगल को मजबूत करने का सर्वोत्तम उपाए यह रहेगा कि आप हनुमान चालीसा का पाठ करें। यदि आप रोज नहीं कर सकते तो मंगलवार के दिन अवश्य करिए। हनुमान जी के मंदिर चाहिए। मंगलवार का वरत रहना शुरू कर दीजिए। दोस्तों यह आपके लिए बहुत ही आवश्यक है और बहुत ही लाभधायक है। आप हमारे कहने से एक संकल्प लेकर वरत करें। ऐसे ही नहीं चलो। कल मंगलवार है और कल से वरत रहना शुरू कर देते हैं। जी नहीं दोस्तों आप बाकायदे मंदर जाए। हनुमान जी के सामने संकल्प लीजिए। हे प्रभू हमारी यही मनोकामना है। आप हमारा साथ दीजिए। और हम आने वाले 11 मं मंगलवार तक का वरत रहने का संकल्प लेते हैं। फिर आप देखिए। हनुमान जी आपकी कैसे मदद करते हैं। मंगल की संपूर्ण पीड़ा है समाप्त हो जाएंगी। एक और खास बात कि अपने माथे पर एक लाल टी का लगाना शुरू करिए। यह दोस्तों के साथ में से पानी पी लेते हैं जो कि खुला हुआ रखा था तो आपने समझो कि भूतों का भोजन ग्रहन कर लिया। जिस प्रकार पिंड भूतों का भोजन है उसी प्रकार खुला पात्र हम पात्र की बात कर रहे हैं। दोस्तों अब कोई कहने लगे कि नदिया भी खुली हैं व आप उपर नकारात्मक उर्जा निश्चित तोर पर हावी हो जाएगी जल के अंदर उर्जा को ग्रहन करने की एक अदम्य शक्ति होती है और वह नकारात्मक उर्जा आपके अंदर समा जाएंगे तो आपको जल का एक पात्र अपने सिरहाने रखकर सोना है धक कर रखना है उस उस पात्र को सुभह जब आप सो कर जागे तो अपने दर्वाजे का सिंचन कर दें। उसे जल्द से जी हाँ दोस्तों यानि उस जल को छिड़क दें। अपने दर्वाजे पर आप देखेंगे कि मंगल की संपूर्ण जो नकारात्म कूर्जा हैं आपको प्रभावित करना बंद कर देंगे। आपके हर एक निर्णय हर एक फैसले पर आपको काम्याबी हासिल होगी। मा भद्रकाली की कृपा और आशीरवाद भी आपको प्राप् करें। हम आपके कमेंट का जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। कमेंट में पूरे भक्ति भाव के साथ जय हनुमान लिखना बिलकुल न भूले। याद रखें जिसके साथ है बाबा बजरंग बली उसका कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता है। हम हमेशा शुद्ध ग्यान आपको देने की कोशिश करते हैं। इसी वजह से वीडियो हमारे लंबे हो जाते हैं। लेकिन आप वीडियो देखेंगे। आपका जीवन बदलेगा। 100% गारंटी है। हम मिलते हैं अगले ग्यान वर्धक वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद।